नमस्कार। शिवरात्रि जो एक महान पर्व है, एक अपने आप में एक अद्वितीय पर्व और ऐसी रात्रि जिसको एक तरीके से जिसका काल रात्रि, महारात्रि और शिवरात्रि, ये अपने आप में एक तीव्र सिद्धिदायक फल है, तीव्र सिद्धिदायक दिवस है जिसमें हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। और ऐसा भी कहा गया है कि कुछ भी संभव हो, कैसा भी हो, हमें शिवरात्रि में मंत्र जप साधना करनी ही करनी है। शिवरात्रि के दिन <clears throat> शिव की रात्रि, शिवरात्रि के दिन साधना करनी ही करनी है, क्योंकि अगर हम वह साधना कर लेते हैं तो हमें हर हाल में सफलता निश्चित ही प्राप्त होती है, निश्चित ही हमें सफलता प्राप्त होती है। और आज जो हम साधना देने जा रहे हैं वह भी अपने आप में एक बहुत अभूतपूर्व साधना है। ये साधना वैसे तो कभी भी सोमवार वाले दिन भी करी जा सकती है, लेकिन शिवरात्रि को दिन करी गई यह साधना विशेष फलदायी होती है। और यह साधना है एक प्रकार से महालक्ष्मी साधना, जो शिव सायुज्य महालक्ष्मी साधना है। और इसमें सबसे पहले हमारे पास शिवलिंग हो। शिवलिंगों में सबसे सर्वश्रेष्ठ शिवलिंग पारद का ही होता है, लेकिन अगर वह नहीं है तो किसी भी शिवलिंग पे हम यह साधना कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम पंचामृत से और जल से, दूध से अभिषेक करें शिव जी का, कोई सी भी शिव मंत्र के साथ, ओम नमः शिवाय के साथ। उसके बाद हमें महालक्ष्मी का पंचोपचार पूजन करें और उसके बाद यह मंत्र ओम सिद्धि लक्ष्मी प्रदाय नमः शिवाय ओम, ओम सिद्धि लक्ष्मी प्रदाय नमः शिवाय ओम, यह अमोघ लक्ष्मी प्रदायक शिव सायुज्य मंत्र है और इसका विशेष महत्व है। अपने आप में ये बहुत ही विशेष मंत्र है। लक्ष्मी की समस्त अष्ट शक्तियों के साथ यह मंत्र समाहित है। और इसे अगर हम शिवरात्रि के दिन इसका जप किया जाए, 21 माला भी हम जप कर सकते हैं, 51 माला भी जप कर सकते हैं और पूरे शिवरात्रि में मतलब दिन और रात्रि को मिला के 108 माला भी मंत्र जप कर सकते हैं। तो वैसे तो देखा जाए तो 108 सबसे उत्तम है, लेकिन अगर हमारे पास समय का अभाव है तो 21 या कम से कम 11 माला तो हम उस दिन शिवरात्रि पे के दिन इस प्रकार से करते हैं तो हमें लक्ष्मी की संपूर्ण कृपा प्राप्त होती है, पूर्ण कृपा प्राप्त होती है। और यह ऐसा विशेष सिद्धिदायक मंत्र है जो कभी भी निष्फल नहीं जाता। इसका हमारे को फ़र्क मिलता ही मिलता है, इसका जो है हमारे को पुण्य मिलता ही मिलता है और ये बहुत ही सिद्धिदायक साधना है। तो हर तरीके से देखा जाए तो इसको हमें शिवरात्रि के दिन संपन्न करना ही चाहिए और अगर हम कभी नहीं कर पाए तो सोमवार के दिन भी यह साधना या किसी विशेष दिन में भी यह साधना हम कर सकते हैं, इसको संपन्न किया जा सकते हैं। बाकी शिवरात्रि के दिन यह साधना विशेष फलदायी है।